Hello everyone, welcome to the Study Concept. Madhya Pradesh आरक्षक की एग्जाम्स की जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम हुए थे उसकी ये सीरीज चल रही है और उसका ये तेईसवां वीडियो है। और इससे पहले लगातार बाईस वीडियो मैं ला चुका हूँ, जिसमें कि मैंने मध्य प्रदेश आरक्षक के एग्जाम्स की जो प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं उसकी जीके का पार्ट मैंने पूरा उसमें कवर किया है। और इसमें भी मैंने कंप्लीट ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर किए हैं जो कि पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं। दो हज़ार सोलह का ये इकतीस जुलाई का सेकंड शिफ्ट का पेपर है। दो हज़ार सोलह में जो इकतीस जुलाई को पेपर हुआ था उसका सेकंड शिफ्ट का पेपर है, जिसको जिसका कि मैं पूरा एनालिसिस लेके आया हूँ। वीडियो को आखिरी तक देखें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और साथ में वीडियो को शेयर भी करें, जिससे कि अन्य जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो इस पूरे के पूरे सीरीज को देख पाएंगे और लगातार जुड़ पाएंगे। तो लगातार मेरी सीरीज से जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल Study Concept सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको ये पूरा का पूरा जीके का एनालिसिस जो कि पिछले वर्षों का है वो पूरा का पूरा आपको मिल पाएगा और लगातार मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और सारे वीडियोस आप देख पाएंगे। तो ज़्यादा समय न लेते हुए तेईसवां जो पेपर है उसका एनालिसिस मैं आपके सामने लेके आता हूं और कंप्लीट ट्वेंटी क्वेश्चंस का एनालिसिस में आपको रहेगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। यह आ गया पहला क्वेश्चन आपके सामने। राष्ट्रीय संग्रहालय जो पूर्व ऐतिहासिक युग की कला वस्तुओं का संग्रह खालिस्तान भारत सरकार के तहत करता है, तो कौन सा ऑप्शन इसके सामने है सही है? पर्यटन मंत्रालय, वैज्ञानिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय या फिर वाणिज्य एवं औद्योगिक मंत्रालय। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा होना चाहिए? तो इसका सही उत्तर जो है वो है संस्कृति मंत्रालय। जो ऐतिहासिक युगों की जो कला की वस्तुओं का संग्रह करता है वो संस्कृति मंत्रालय करता है। तो ये इसका ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ गया, किस जिले में है वैनगंगा नहर? ये मध्य प्रदेश का जीके है, मध्य प्रदेश से पूछा गया है। वारना बांध, बालाघाट जिला, विदिशा जिला या फिर रायसेन जिला। तो कौन सा ऑप्शन इसका सही है? तो इसका ऑप्शन है बालाघाट। मध्य प्रदेश के बालाघाट में है ये नहर और वहां ये जो वैनगंगा नदी है वो सिवनी से निकली है, ठीक है ना। सिवनी से निकलती हुई ये बालाघाट की ओर निकली और मध्य प्रदेश की दक्षिण की ओर बहती है, ठीक है ना। तो ये जो नहर बनाई गई है ये बालाघाट जिले में बनाई गई है। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, एफएम रेडियो के प्रसारण में जो प्रौद्योगिकी का उपयोग होता है वो कौन सा होता है? मुक्त संचालन, आवृत्ति का उतार चढ़ाव, आवृत्ति गति या फिर मुक्त गति। तो इसका जो सही उत्तर है वो है आवृत्ति का उतार चढ़ाव होता है, यानी कि इसमें फ्लक्चुएशन होता है, है ना। This is the correct answer. कुछ इस तरीके से आवृत्ति का उतार चढ़ाव होता है। तो ये इस उतार चढ़ाव से ही जो एफएम रेडियो में रेडियो का प्रसारण होता है वो इस वेवलेंथ से होता है, ठीक है। This is the correct answer.
अगला क्वेश्चन आ गया, साल 2015 में हिंदी कविता के लिए साहित्य अकादमी का पुरस्कार प्राप्त करने वाले कौन है इसमें? राम, रामदरस मिश्र, ध्यान सिंह, रामशंकर अवस्थी या फिर ब्रजेंद्र ब्रह्मा। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो इसका उत्तर A is the correct answer. जो 2015 में हिंदी कविता के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जिनको मिला है वो है रामदरस मित्र Mishra. This is the correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया, दूलादेव मंदिर खालिस्तान में स्थित है, कहां पर है? वासवी, आंतरी, खजुराहो या फिर सादलपुर। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है खजुराहो। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में जो खजुराहो है वहां पर ये स्थित है। और ये खजुराहो में किस वंश का राज था? चंदेल वंश का। ठीक है ना, चंदेल वंश ने ये पूरे पूरे मंदिर बनवाए थे और इन मंदिरों का निर्माण 950 से लेके 1100 ईस्वी तक बनवाया था। ठीक है ना, मैक्सिमम जो मंदिर थे वो 950 से 1050 ईस्वी तक बन गए थे। बाकी के मंदिर जो थे अगले 50 वर्षों में बने। टोटल 85 मंदिरों का यहाँ पर निर्माण हुआ, जिसमें कि अभी, अभी टोटल 25 मंदिर हैं जो कि सही सलामत आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी के रेस्ट ऑफ द मंदिर हैं वो पूरे जीर्ण हो चुके हैं, पूरे टूट चुके हैं, तो उसका मलबा आपको वहां पर देखने को मिलेगा। और खजुराहो चंदेल वंश की राजधानी थी। ठीक है, तो दूलादेव मंदिर का जो कि खजुराहो में स्थित है। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में से कौन भारत का विश्व प्रसिद्ध खनिज क्षेत्र है? कौन सा क्षेत्र है जो कि भारत का विश्व प्रसिद्ध खनिज क्षेत्र में आता है? शिलोंग पठार, मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार या फिर दक्षिण का पठार। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? सही उत्तर है छोटा नागपुर का पठार। This is the correct answer. जो छोटा नागपुर का पठार है ये धारवाड़, धारवाड़ की चट्टाने हैं यहाँ पर, और सबसे अधिक चट्टाने इस छोटापुर ना, छोटा नागपुर के पठार पर ही स्थित हैं। इस कारण से यहाँ पे सबसे अधिक खनिज की प्राप्ति होती है। जो खनिज की प्राप्ति होती है वो धारवाड़ ग्रुप की चट्टानों में सबसे ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये फैक्ट समझिए आप, यहाँ पे भी धारवाड़ ग्रुप की चट्टानें पाई जाएंगी, समझो कि वहाँ पे खनिज बहुत ज्यादा मात्रा में प्राप्ति होती है। तो सबसे विश्व प्रसिद्ध जो क्षेत्र है खनिज का वो मध्य भारत में छोटा नागपुर का क्षेत्र है, जो कि कौन सा एरिया कहलाता है? झारखंड और उड़ीसा का जो एरिया कहलाता है वो छोटापुर, छोटा नागपुर का एरिया कहलाता है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, यह जहांगीर का पुत्र था, इसमें से जहांगीर का पुत्र कौन सा था? शाहजहां, औरंगजेब, अकबर या फिर बाबर। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है शाहजहां। जहांगीर का पुत्र जो था वो शाहजहां था। ठीक है ना, और इसमें अलग ऑप्शन अपन देखे हैं तो बाबर का पुत्र कौन था? वो था हुमायूं। ठीक है ना, इसमें नहीं लिखा हुआ लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, हुमायूं था। और हुमायूं का पुत्र कौन था? अकबर था। ठीक है ना, और शाहजहां का पुत्र कौन था? औरंगजेब था। ठीक है, और जहांगीर का पुत्र शाहजहां, और अकबर का पुत्र जहांगीर। तो इस तरीके से अपन इसका पूरा क्यों बनाए तो आपको यहाँ मालूम पड़ेगा। बाबर, ठीक है ना, बाबर के बाद में कौन आया? हुमायूं, ये मुगल बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है ना। और हुमायूं के बाद में फिर कौन आया? अकबर, ये उसी के बेटों की लाइन लगा रहा हूं मैं आपको यहाँ पे। फिर जहांगीर, जिनको कि सलीम के नाम से जानते थे, बाद में जहांगीर के नाम पर ये गद्दी पर बैठे थे। फिर जहांगीर का बेटा था शाहजहां, शाहजहां, ठीक है ना। और शाहजहां का बेटा कौन था? औरंगजेब, औरंगजेब। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा साम्राज्य चला, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और फिर औरंगजेब। तो ये मुख्य मुगल साम्राज्य थे जिन्होंने की राज्य किया और अच्छे से राज किया। उसके बाद में जो इनके गद्दी पर बैठे मुगल साम्राज्य के, वो बहुत कम समय के लिए बैठे और धीमे धीमे करके उनका पतन होता चला गया। तो ठीक है, this is the all fact. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं Unacademy के बारे में। Unacademy लाया है आपके लिए Free Plan, जिसमें कि आपको MP के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलेगा। उसी के साथ में आपको मिलेगा 500 से ज़्यादा free live access live class का, जो भी डाउट क्लियरिंग के साथ में 20,000 से ज़्यादा practice questions, free mock test और उनके एनालिसिस और भी बहुत कुछ। Free Plan को एक्सेस करने के लिए आज ही डाउनलोड करें Unacademy का ऐप और यूज करें मेरा रेफरल कोड HARDYALKUSHWAHA, जो कि रेड लेटर में कैपिटल लेटर से लिखा हुआ है। दोस्तों एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज है, अगर आप प्रीलिम्स 2020 के प्रिपरेशन कर रहे हैं, Unacademy अब आप सबके लिए लेकर आया है 5 दिन का फ्री एमसीक्यू फेस्टिवल, जो होगा 23 जनवरी से 27 जनवरी तक। इसमें होंगे 50 free live sessions every day, जो कि टॉप एडुकेटर्स देंगे, free revise through free MCQ sessions with PDF notes after each classes, complete coverage of MPPSC prelims and other MP exams. तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा चांस है अपनी प्रिपरेशन को बाकियों से आगे बढ़ने का। इसको मिस ना करें और आज ही एनरोल करें फ्री एमसीक्यू फेस्टिवल्स में। क्या आप अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए मॉक टेस्ट ढूंढ रहे हैं? तो Unacademy लेके आया है MPPSC prelims free full length test. इसमें आपको मिलेंगे 50 से ज्यादा लाइव मॉक टेस्ट और एक्सेस मिलेगा 20 से ज्यादा फुल लेंथ मॉक टेस्ट का, जो कि पिछले ही महीने ही लाइव हुए हैं। यही नहीं, टॉप 3 रैंकर्स को मिलेगा Unacademy का 1 मंथ फ्री सब्सक्रिप्शन प्लान, जो आज ही अपनी जीत के लिए तैयारी दर्ज करें Unacademy के साथ में।
आइए अब जान लेते हैं Unacademy के प्लस बैचेस के बारे में, जो कि आपकी हर जरूरत के लिए परफेक्ट हैं। जी हाँ दोस्तों, अब Unacademy के साथ अब अपनी प्रिपरेशंस के अनुसार बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी MPPSC प्रीलिम्स 2020 में सिलेक्शन पक्की कर सकते हैं। ये सारे बैचेस जल्दी शुरू हो रहे हैं और अपनी प्रिपरेशंस में आप जहां भी हैं वहां से आपकी बहुत मदद करने वाले हैं। तो आइए जान लेते हैं इन सभी कोर्सेज के बारे में। जो भी प्रीलिम्स 2020 क्लियर करना चाहते हैं, ध्यान से सुने, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। आपकी तैयारी के लिए Unacademy लेकर आया है 60 डेज का क्रैश कोर्स। इस रिवीजन बैच में होगा लाइव थ्योरी रिवीजन दिन में और रात में होगा लाइव एमसीक्यू रिवीजन, जो कि सेम एजुकेटर्स आपको देगा। और दूसरे बैच में होगा daily subject wise MCQ live revisions हर दिन। इन दोनों बैच में आपको 20 से ज्यादा फुल मॉक टेस्ट मिलेंगे और पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे। आप अपनी तैयारी के हिसाब से कोई भी बैच में पढ़ सकते हैं। अगर आप MPPSC की तैयारी शुरू कर रहे हैं और डेडिकेटेड गाइडेंस चाहते हैं तो मैं आपको फाउंडेशन बैच और MPPSC प्रीलिम्स एंड मेंस के लिए रिकमेंड करूंगा, जो स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी को। ये 10 मंथ का कोर्स है। इसमें आपको मिलेगी live classes with top educators, PDF revision notes और वीकली मेगा क्विज। इन सभी कोर्सेज के लिंक्स मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। Unacademy पर अब आप एक ही सब्सक्रिप्शन में पा सकते हैं सभी कोर्सेज का एक्सेस, मतलब एक MPPSC सब्सक्रिप्शन पर सारे कोर्सेज का एक्सेस आपके मोबाइल में। जिन लोगों ने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है उनको मेरी तरफ से मैनी मैनी कंग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई। अब आप अपने मेंस की तैयारी में कोई भी चूक ना करें। आप लोगों के लिए Unacademy लेकर आया है स्वप्न पूर्ति बैच, जिसमें आपको 35 दिनों में MPPSC मेंस की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी with dedicated answer writing practice के साथ। तो आज ही अपना सफलता की सीढ़ी को एक और कदम आगे बढ़ाएं Unacademy के साथ में। Unacademy के सब्सक्रिप्शन के लिए बस आप अपने प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, इसमें अपना गोल MPPSC एंड vyapam चूज करें और प्ले प्लस कोर्सेज से में जाकर अपने मनचाहे बैच को एनरोल करें और गेट सब्सक्रिप्शन का जो बटन है उसको क्लिक करें। इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट पाने के लिए मेरा रेफरल कोड, जो कि रेड कलर से HARDYALKUSHWAHA कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, उसको एंटर करें। तो देर किस बात की है दोस्तों, आज ही डाउनलोड करें Unacademy का लर्निंग ऐप और MPPSC एंड vyapam को क्रैक करने के लिए तैयार हो जाएं। Let's crack it.
अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, इस व्यक्ति को अर्थशास्त्र का अपने काम के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, तो वो कौन है? वो अमर्त्य सेन, हरगोविंद खुराना, वेंकटरमन रामाकृष्णन या सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो सही उत्तर है अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन को ये पुरस्कार दिया गया था जो कि अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज इनको मिला, ठीक है ना, और ये भारतवासी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, चंदेल ने खजुराहो के कितने मंदिरों का निर्माण करवाया था? छियासी, चौहत्तर, पैंसठ या फिर बाईस। तो इसका सही उत्तर है 85। जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं पिछले क्वेश्चन में, चंदेलों ने टोटल पिचासी मंदिरों का निर्माण करवाया था, वो भी 950 से लेके 950 ईस्वी से लेके 1050 ईस्वी तक। चंदेल जिन, जिनकी राजधानी थी खजुराहो, ठीक है ना, और ये गुर्जर प्रतिहार के एडमिनिस्ट्रेटर थे, गुर्जर प्रतिहार के एनकेस्टर थे, यानी कि गुर्जर प्रतिहार के सामंती बोल सकते हैं इनको, वहां पे सामंत का काम करते थे और सामंत के बाद में ये बाद में इन्होंने अपने साम्राज्य की स्थापना की, ठीक है ना। चंदेल वंश का संस्थापक कौन थे? नन्नुक। नन्नुक ने इनकी स्थाप इस, इस वंश की स्थापना की थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक और बात, चंदेल वंश जो था वो जेझाग भुक्ति के नाम से उन्होंने अपने साम्राज्य की स्थापना की थी। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आ गया, भारत रत्न सम्मानित किस व्यक्ति ने the first decade and after किताब लिखी थी? पीडी टंडन, चिदम्बरम सुब्रमण्यम या गुलजारी लाल नंदा या फिर एपीजे अब्दुल कलाम। तो इसका सही उत्तर है चिदम्बरम सुब्रमण्यम, इन्होंने ये किताब लिखी थी, ठीक है ना। ये भारत रत्न सम्मानित है और इन्होंने the first decade and after किताब की रचना की थी। अगला क्वेश्चन आ गया, भारत के राष्ट्रपति इनके द्वारा चुने जाते हैं। तो कौन सा आंसर सही है इसमें से? लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, राज्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा या फिर राज्य विधान परिषदों के सदस्यों द्वारा, या फिर डी ऊपर के सभी सही हैं। तो इसका सही आंसर है ऊपर के सभी सही हैं, उपरोक्त सब सभी के द्वारा ये चुने जाते हैं। This is the correct answer, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो इसमें चुनाव करते हैं और राज्य विधानसभा के सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं और राज्य विधान परिषद के सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। तो all these are true, this is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, दांडी यात्रा किसका हिस्सा था? भारत छोड़ो आंदोलन का, खिलाफत आंदोलन का, सविनय अवज्ञा आंदोलन का या फिर असहयोग आंदोलन का। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था दांडी यात्रा, ठीक है ना। और दांडी यात्रा, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1930 में शुरू हुआ था और 1931 तक चला था ये। तो कुल मिलाकर एक साल के आसपास ये पूरा का पूरा सविनय अवज्ञा आंदोलन चला था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आ गया, ममलुक वंश की स्थापना किसने की थी? इब्राहिम लोदी, बलबन, कुतुबुद्दीन या फिर इस्कनुद्दीन फिरोज ने? तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबक बोलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक ने ममलुक वंश की स्थापना की थी। ममलुक वंश यानी कि गुलाम वंश, ठीक है ना। इसको ये फारसी शब्द है, गुलाम वंश की स्थापना की थी, या फिर इसको स्लेव डायनेस्टी बोलते हैं, स्लेव डायनेस्टी, ठीक है। इसकी शुरुआत, इसकी स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है ना। कुतुबुद्दीन ऐबक जो कि मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गौरी का गुलाम था और मोहम्मद गौरी इसको अपने साथ लेके आया था, यानी कि मोहम्मद गौरी ने इसको खरीदा था, ठीक है ना। पहले गुलाम बेचे और खरीदे जाते थे, तो उस टाइम मोहम्मद गौरी ने इसको खरीदा था और खरीदने के बाद में इसको अपने साथ लेके आए थे। पहले की जो गुलाम हुआ करते थे वो जिसको खरीद लेते थे वो उसकी पूरी तरीके से वफादार होते थे और उसके लिए अपनी जान दे देते थे। तो ये वो कुतुबुद्दीन ऐबक था जो कि मोहम्मद गौरी के साथ आया था। बाद में मोहम्मद गौरी जब ग्यारह सौ बानवे में आया था और पृथ्वीराज चौहान को उसने हराया, उसके बाद में जो कि द्वितीय दो दूसरे तराइन के युद्ध में, तब उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को यहाँ पर छोड़ के चला गया था। तो बारह सौ छह में, ठीक है ना, ममलुक वंश की इसने स्थापना की थी, यानी कि गुलाम वंश की स्थापना की थी। देन उसके बाद में ये गुलाम वंश बारह सौ छह से लेके बारह सौ नब्बे तक चला, ठीक है ना, यानी कि टोटल इतने वर्षों तक गुलाम वंश ने यहाँ पर शासन किया, जिसमें कि दिल्ली सल्तनत जिसको बोलते हैं, ठीक है। और ये कुतुबुद्दीन ऐबक उसका सबसे पहला सुल्तान बना, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो गया, माहे पश्चिमी घाट मालाबार तट पर स्थित एक हिस्सा है, किसका है? केरल का, महाराष्ट्र का, पुदुचेरी का या तमिलनाडु का? तो इसका सही आंसर है Puducherry. Puducherry is the correct answer, ठीक है। ये पुदुचेरी का हिस्सा है, this is the correct answer. Mahe पश्चिमी घाट पर जो मालाबार के तट पर स्थित है, ये पुदुचेरी का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन आ गया, इन राज्यों में जो एक बिहार की सीमा नहीं, यानी कि बिहार की सीमा को नहीं छूते हैं, आसाम, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश या फिर झारखंड। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है आसाम। जो आसाम है वो बिहार की सीमा को नहीं छूता है, ठीक है ना। पश्चिम बंगाल बिहार को छूता है, उत्तर प्रदेश छूता है और झारखंड छूता है। तो this is the correct answer, ये सब ट्रू है, बाकी आसाम जो है वो नहीं छूता है, ठीक है, this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, गेंडा के सींग है, क्या है सींग? संशोधित दांत, संशोधित हड्डी, संशोधित बाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर, उत्तर है संशोधित बाल। ये गेंडा के सींग है, यानी कि ये पहले बाल हुआ करते थे, उसके बाद में धीमे धीमे करके ये इसने, इसने सींग का रूप ले लिया। तो गेंडा की सींग एक संशोधित बाल है उसके।
अगला क्वेश्चन आ गया, संसद के सदस्य के पद पर चुनाव लड़ने के लिए भारत में न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता है वो क्या है? स्नातक, स्नातकोत्तर या फिर S L S S L C या इसके समकक्ष या इनमें से कोई नहीं। तो सीधी सी बात है दोस्तों, संसद नेता, ठीक है ना, एमएलए, कोई सी भी नेता के चुनाव लड़ने के लिए, किसी भी पद पे चुनाव लड़ने के लिए, संसद के सदस्य या फिर विधानसभा के सदस्य के चुनाव लड़ने के लिए किसी भी योग्यता की जरूरत नहीं पड़ती। यानी कि वो अगर अंगूठा टेक भी है, गवार है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो भी वो नेता बन सकता है और ब्यूरोक्रेट्स पर राज कर सकता है। तो ये है भारत के संविधान की सच्चाई, ठीक है। इस तरीके से भारत का संविधान बनाया गया है कि उसमें संसद के सदस्य के लिए कोई योग्यता निर्धारित नहीं की गई है, अभी कोई इसमें अमेंडमेंट नहीं हुआ है। चाहे वो संसद का सदस्य पढ़ा लिखा हो या ना हो, चुनाव लड़ने के लिए पूरा अधिकार है उसका और वो उसके लिए कोई भी शैक्षणिक योग्यता की आवश्यकता नहीं होती है। अगला क्वेश्चन आ गया, कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को कार्यकाल से पहले ही कि, पहले ही किसी भी समय लोकसभा को भंग करने का अधिकार देता है? तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 95, 75, 85 या फिर 65। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो सही उत्तर है आर्टिकल 85। आर्टिकल 85 के तहत राष्ट्रपति किसी भी लोकसभा के कार्यकाल को समय से पहले भंग करने का अधिकार उसके पास में होता है और वह है आर्टिकल 85 के तहत। अगला क्वेश्चन आ गया, मध्य प्रदेश के निम्न जिलों में से कौन सा जिला दो अन्य राज्यों के साथ अपनी सीमाओं को साझा करता है? अलीराजपुर, गुना, छतरपुर या फिर अनूपपुर। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है अलीराजपुर। जो अलीराजपुर है ये मध्य प्रदेश का वो जिला है जो कि अन्य दो राज्यों के साथ में सीमा साझा करता है। कौन कौन से राज्य? एक तो गुजरात और दूसरा महाराष्ट्र, ठीक है ना, दोनों राज्यों से ये सीमा को साझा करता है। अगला क्वेश्चन आ गया, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है? केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान या फिर संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है दो, ठीक है ना, इसका बी भी है और डी भी है। ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है ये शिवपुरी में है, ये शिवपुरी में है, और संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान जिसे डुबरी, डुबरी राष्ट्रीय उद्यान भी बोलते हैं, ये सीधी में है, ठीक है। तो इस तरीके से ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। तो ये थे पूरे के पूरे 20 क्वेश्चंस जो कि मैंने आपको लिए थे 31 अगस्त के सेकेंड शिफ्ट का पेपर था 2016 में। 31 अगस्त का ये सेकेंड शिफ्ट का जो पेपर था उसका पूरा एनालिसिस दिया आपके सामने। वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, साथ में वीडियो को शेयर भी करें, जिससे कि अन्य जितने भी विद्यार्थी हैं जो कि आरक्षक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस वीडियो को देख पाएं। लगातार मेरी सीरीज से जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल Study Concept सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको जितने भी पेपर के मैं एनालिसिस लेके आ रहा हूं उन सभी के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे और लगातार आप सारी वीडियोस देख पाएंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूं। अगला वीडियो लेकर फिर हाजिर होऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।